आजकल की दोड़ भाग भरी जिन्दगी में लोग अपने खान पर पर ध्यान नहीं देते हैं जिस वज़े से उन्हें पेट संबंदित दिक्कते होने लगती हैं जिस कारण से कई लोग तो अपने घरीली उपचार तो कई लोग अस्पतालों के चक्र काटते रहते हैं पेट संबंदित बेमारी जैसे गैस, कब्स, अपच आदी होने के साथ उन्हें कुछ ऐसे लक्षन भी देखने को मिलते हैं जिसमें उनके सिरदर्द, मुमे दाने, जीब में च्छाले भी देखी जाते हैं अगर आपको भी इन सभी चीजों से पचना है तो आप योग के कुछ आसनों को करके इन सभी चीजों से छुटकाराफा सकते हैं इसको लेकर हमने योग के ट्रेनर अमितेश सिंग से खास बात चीत की उल्वाने इसको लेकर क्या कुछ कहा? आईए हम आपको वो सुनाते हैं योग अभ्यास की बात करें हम जिससे हम प्रेट के समस्याओं को दूर कर सकते हैं जैसे के कब्ज, गैस, इत्यादी बहुत सारी चीजे हैं तो हम सबसे अच्छा आसन कह सकते हैं वजरासन यानि आपको ध्यान देना है खाना खाने के बाद खाना खाने के बाद एक मात्र किया जाने वाला आसन है वजरासन आपको अपने दोनों पैर फोल्ड करते वे दोनों घुटने आपस में मिलाने हैं दोनों पंजे पीछे से मिलाने हैं आपने पंजो को फ्लैट रखें और धीरे से अपने दूनों हतेलिया अपने घुटनों पर रखें अपनी कमर गरदन को एकदम श्रेट रखें खाने के बाद आप इसको 2-3 मिनट तक कर सकते हैं जिससे आपका पाचन बिल्कुल स्वस्त होगा और आपका खाना प्रॉपरली पचेगा। और इसके बाद हम बात करते हैं पवन मुक्तासन की दूसरा आसन पवन मुक्तासन जैसे कि इसके नाम से प्रतीत होता है कि आपकी पेट की जो भी गैस है उन्हें ये कंट्रोल पर रखता है और गैस की समस्या आपको बिल्कुल नहीं होगी और कबजी की समस्या भी आपको बि इसके लिए हम क्या करते हैं अगनी सार करने के लिए आपको बस स्वास भरनी है आप किसी भी स्थिति पर बैठे हैं, अगर आप अदमासन लगार के बैठ सकते हैं, तो बहुत अच्छी बात है वरना आप सुकासन पर बैठ सकते हैं, आपको धीरे से अपने दोनों हाथ घुटों पर रखनें सांस भरनी है, सांस शोड़ते वे आप धीरे से जाल अंदर बंद लगाएं और पूरी तरह से आपका पेट जब खाली हो जाता है स्वास पूरी तरह से बाहर निकल जाती है तो आपको अपने पेट का चालन करना है अंदर और बाहर अपनी नाभी को अपने स्पाइन तर ठच करते जाना है जी बिल्कुल आप रोजाना इन आसनों का अभ्यास कर सकते हैं वजरासन का अभ्यास सभी को प्रते दिन करना चाहिए जिनके जॉइंट में है यानि घुटनों में दर्द जादा रहती है जो जमीन पर नहीं बैठ पा करते हैं तो इस पर आप में ध्यान देना चाहिए अगर आप भी योग के इन आसनों और प्रणाना को लगतार करते हैं तो पेट सम्मंदित अपनी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं उत्रण के नमुला से मैं रोहिद भाट लोकल 18 के लिए